Two numbers are in the ratio three to four. अब इन्होंने बोला है दो नंबर हैं जो थ्री टू फोर रेशियो में है। If two is subtracted from the first number and five is subtracted from the second number, तो थ्री बाई फोर में से अगर हमने थ्री में से टू सब्ट्रैक्ट किया और फोर फाइव में से टू सब्ट्रैक्ट कर दिया, द रेशियो बिकम्स रेसिप्रोकल। तो मतलब तो जो थ्री बाई फोर है वो फोर बाई थ्री हो गया। तो ओरिजिनल रेशियो फाइंड आउट करना है। सो, इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस रेशियो को हम three x and four x लेंगे, क्योंकि जब भी रेशियो में नंबर दिया जाता है तो उसको हम एज अ एक नंबर ऐड करके ही करते हैं, ऐसा नहीं कि थ्री ही मान लेंगे, क्योंकि वो रेशियो बताया गया, एग्जैक्ट वो नंबर नहीं है। तो इसलिए हम थ्री एक्स माइनस टू करेंगे and four x minus five करेंगे, एंड जो रेसिप्रोकल आएगा उसको हम फोर बाई थ्री कर देंगे। मतलब जो रेसिप्रोकल उनको इन्होंने किया है इसका, तो वो फोर बाई थ्री हो जाएगा। सो, इस तरीके से करना है। सो, देखो यहाँ पे मैंने इसको लिख लिया। Let's denote the two numbers are three x and four x, जो कि थ्री टू फोर है। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इन्होंने बोला है कि जब हम टू सब्ट्रैक्ट कर देते हैं न्यूमरेटर में से एंड डिनोमिनेटर में से फाइव, सो वो रेसिप्रोकल हो जाता है। इसका मतलब फोर बाय थ्री हो जाएगा। सो अब क्या करना है, इसके बाद क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना है, जो कि हमने करना <laughs> मतलब इतने सारे क्वेश्चन में कर लिया क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। सो अब देखो क्या करना है, इसको थ्री इंटू थ्री एक्स हो जाएगा minus two equals to four into four x minus five. अब क्या है, थ्री इंटू थ्री करोगे nine x minus three two जा सिक्स इक्वल्स टू फोर फोर जा सिक्सटीन एक्स माइनस ट्वेंटी। अब ये सिक्सटीन है, ये नाइन एक्स, तो यहाँ पे माइनस सिक्स, ये माइनस यहाँ आएगा plus twenty equals to sixteen x, ये नाइन यहाँ आएगा माइनस नाइन एक्स। अब क्या करना है, प्लस माइनस माइनस होता है, तो यहाँ प्लस का क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे सेवन एक्स आएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, fourteen divide by seven that is two. So इसका मतलब है जो नंबर है, तो लिखो यहाँ पे hence original number, original numbers are three x का क्या हो जाएगा, three into two that is six, और जो फोर एक्स है वो क्या है, four into two that is eight, right. ये इतना आसान क्वेश्चन था।